नमस्ते भाइयों और बहनों, प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा देखिए और अच्छे से पढ़िए और लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। आज का टॉपिक है जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास या बौद्धिक विकास का सिद्धांत। जीन पियाजे स्विट्जरलैंड के निवासी थे। इसके प्रतिपादक जीन पियाजे हैं। विशेषताएँ दो प्रकार की विशेषताएँ, संगठन और अनुकूलन। संगठन किसको कहते? कोई भी बौद्धिक ज्ञान को एकत्रित करना संगठन कहलाता है। अनुकूलन किसको कहते हैं? वह ज्ञान जो निश्चित समय पर प्रदर्शित किया जाए अनुकूलन कहलाता है। अनुकूलन की विशेषताएँ दो होती हैं, आत्मसातीकरण, इसको समायोजन भी कहते। दूसरा है विशिष्टीकरण या समविशिष्टीकरण, इसको समायोजन भी कहते हैं। आत्मसातकरण, नवीन ज्ञान को पूर्व बौद्धिक क्षमताओं में परिवर्तित करना आत्मसातकरण कहलाता है। विशिष्टीकरण क्या होता? नवीन ज्ञान की सहायता से पूर्व बौद्धिक क्षमताओं में विस्तारित करना तथा परिवर्तन लाना विशिष्टीकरण कहलाता है। ये अवस्थाएँ हैं, अवस्थाएँ चार प्रकार की हैं। पहला है संवेदी गामक या इंद्रिय जनित गामक अवस्था, जीरो से दो वर्ष की अवस्था होती है। इस अवस्था में बालक अनुकरण के आधार पर ज्ञान प्राप्त करता है। इस अवस्था में बालक अर्धभाषी आत्मकेंद्रित होता है। वस्तु स्थायित्व की पहचान इस अवस्था की प्रमुख विशेषता मानी जाती है। बालक व्यवहार करने के लिए स्कीमा का प्रयोग करता है। स्कीमा क्या होता है? व्यवहार करने का ढंग। स्कीम ऑफर देना संवेदी गामक अवस्था, ये सिगमंड फ्रायड ने दिया था। दूसरा है पूर्व या प्राक संक्रियात्मक अवस्था, दो से सात वर्ष की अवस्था में होता है। इस अवस्था को जीववाद की संज्ञा दी जाती है। इसकी दो अवस्थाएँ होती हैं, पहला है निर्जीव, दूसरा है सजीव। जीववाद इसको कहते हैं एनिमिज्म। और पूर्व संक्रियात्मक अवस्था भी दो में, दो भागों में बटा हुआ है। पहला है पूर्व संप्रत्यात्मक काल, दो से चार वर्ष। इस अवस्था की खोज व परिवर्तन काल की अवस्था कहा जाता है। दूसरा है इस अवस्था में बालक क्या क्यों के प्रश्न करना प्रारंभ कर देता है। अब इसकी दूसरी विशेषता है अंतर्दर्शी या अंतःप्रज्ञा काल, चार से सात वर्ष की अवस्था में पाई जाती है। इस अवस्था में बालक के विचारों की प्रक्रिया अविलोमीय या अनुत्क्रमणीय यानी कि सीधे सीखना होती है।
तीसरा है मूर्त या स्थूल संक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष की अवस्था में पाई जाती। इस अवस्था में बालक प्रत्यक्षीकरण के आधार पर ज्ञान प्राप्त करता है। बालक में चिंतन व तर्क शक्ति का विकास हो जाता है। बालक की विचारों की प्रक्रिया उत्क्रमणीय विलोमीय हो जाती है। इस अवस्था को पलटावी अवस्था या अंकों का हेर फेर भी कहा जाता है। पलटावी अवस्था को ही अंकों का हेर फेर कहते हैं। इस अवस्था में प्रतिद्वंद्वात्मक अवस्था भी पाई जाती है। चौथा है अमूर्त या सूक्ष्म संक्रियात्मक अवस्था। ये ग्यारह या पंद्रह वर्ष की अवस्था से स्टार्ट हो जाती है। इस अवस्था में बालक अमूर्त या अमूर्त को ही अप्रत्यक्ष कहते हैं, वह तार्किक चिंतन करना प्रारंभ कर देता है। बालक में समस्या का समाधान करने की प्रवृत्ति समान हो जाती है। बच्चे की मानसिक क्रिया या संक्रिया हो जाती है। निर्माण एवं खोज का सिद्धांत जीन पियाजे ने दिया था, निर्माण एवं खोज का सिद्धांत। बालक बौद्धिक विकास अनुकरण के साथ साथ निर्माण एवं खोज पर भी आधारित होता है। नन्हे वैज्ञानिक भी कहा जाता है। ज्ञान की सक्रिय निर्माण भी कहा जाता है।